गुड मॉर्निग इस्टुडेंट हिंदी लिट्रेचर में आज हम कच्छा साथ के वसंत भाग दो का अध्यन करेंगे जिसमें दस्वा चेप्टर है अपूर्व अनुभव इसकी लेखका है तेट्सुको कुर्यानगी इसका हिंदी अनुवात किया है यागी कुष्वाहरी तेट्सुको कुर्यानगी का जन्म 9 अगस्त 1933 को टोकियो जापान में हुआ कि माता का नाम च कुर्यानगी इता का नाम मौरिद सुना कुरोय नागी इनका मुख्य बेशाय अवनेत्री आवाज अवनेत्री के रूप में रहा है अपूर अनुभव इसमें लेखिका ने दो दोस्तों की कहानी के बारे में वर्लन किया है जिसमें एक जो है पोलियो से ग्रसित है और वो जो है किसी उची जिगह या चलने फिरने में असमर्थ है लेकिन उसके दूसरे दोस्त ने उसे अपने पेड़ पे चड़ाने के लिए अथक प्रयास किया और अंत में वो शफल हो गया इन ही के उपर ये कहानी निर्भर है